नमस्कार, इस वीडियो में हम समझेंगे कि SNA यानी सिंगल नोडल अकाउंट के माध्यम से हमने ग्रुप क्रिएट कर दिया, वेंडर को भी ऐड कर दिया। अब उस वेंडर को भुगतान करने के लिए आप बिल एलोकेशन कैसे करोगे, तो आज हम सिंपली समझेंगे कि SNA के माध्यम से आप बिल एलोकेशन करते समय किन बातों का विशेष ध्यान रखोगे, क्योंकि जो कार्य हम पे मैनेजर के माध्यम से करते थे उसी प्रकार से आपको Bill Allocation करने के बाद में ही किसी भी वेंडर को या फर्म को भुगतान कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, लॉगिन होना है। लॉगिन होने के बाद में होम पेज पर जाना है और यहाँ पे आपको बिल प्रोसेसिंग पर क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में पहला ऑप्शन आपको दिखाई देता है बिल एलोकेशन का, इस पे आप सिंपली क्लिक कर दोगे। यहाँ पे आपने जैसे क्लिक किया उसके बाद में नीचे आपसे दो ऑप्शन मांगे जाते हैं, एक बिल एलोकेशन, दूसरा बिल मॉडिफिकेशन। तो बिल एलोकेशन आप पे आप क्लिक करोगे और बिल मॉडिफिकेशन, दरअसल आपने कोई पहले बिल बना दिया है उसमें किसी प्रकार का मॉडिफिकेशन या एडिटिंग करना चाहते हैं तो ये बिल मॉडिफिकेशन में जाके कर सकते हैं। तो हम पहले करते हैं बिल एलोकेशन। बिल एलोकेशन करने के लिए आपके पास इस प्रकार के मैन्युअली यहाँ पे आप कर सकते हैं। सबसे पहले आपसे पूछा जाता है बिल टाइप, किस प्रकार का बिल है आपका, ठीक है। तो बिल टाइप में जैसे वेंडर पेमेंट, सामान्यतया हमने हमें जो ग्रांट्स दी जाएगी उसे हम वेंडर के माध्यम से या वेंडर बना के ही उसको पेमेंट करेंगे, तो वेंडर पेमेंट भी करेंगे। इसके अलावा भी कई बिल्स है जिसे आप कर सकते हैं, जैसे चालान जनरेशन हो गया, सैलरी हो गया, सैलरी चालान जनरेशन हो गया, सैलरी चालान जनरेशन, इनकम टैक्स, इंटीग्रेशन हो गया, अदर देन सैलरी हो गया, ई एडवाइस हो गया, रिफंड हो गया, डिपॉजिट बिल हो गया। तो हमें दरअसल जो ग्रांट्स दी गई है उसके माध्यम से आपको वेंडर पेमेंट करना है, ठीक है। वेंडर पेमेंट, उसके बाद में सब आ, सब टाइप में आपको कुछ भी नहीं लिखना है और यहाँ पे आपको एक डेट, मंथ और ईयर ये ऑटोमेटिक आ जाता है और यहाँ पे आपको बिल नंबर देना है, ठीक है। और बिल नंबर देने के बाद में जैसे आ, हमने जो ग्रुप क्रिएट किया था उस ग्रुप के अनुसार आप यहाँ देख सकते हैं बिल नेम में जैसे हम स्पोर्ट्स दे देते हैं और बिल नंबर आप अपने बिल बुक में देखिए या फिर बिल रजिस्टर में देखिए कि आप अब तक SNA में कितने बिल जनरेट कर चुके हैं। इस मामले में अगर देखा जाए तो इन्होंने एक भी बिल जो जनरेट नहीं किया तो यहाँ पे हम जीरो वन कर देते हैं, ठीक है, ठीक है। और उसके बाद में स्कीम नेम, ठीक है, तो स्कीम नेम में समग्र शिक्षा आरजे जिसके माध्यम से आपकी मैपिंग हो रखी है। तो यहाँ पे आपको एक प्रॉब्लम आने वाली है। कौन सी प्रॉब्लम आने वाली है, हम जैसे सबमिट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ आता है Sanchalan dot Rajasthan dot government dot in seize. ऐसा क्यों लिखा हुआ आता है, इसे हम समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये इसलिए आता है क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे होंगे स्टार लगा हुआ, यहाँ पे ये स्टार लगा, इसका मतलब है कि एक बार आपको इसे सेलेक्ट करना है, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको एक बार सेलेक्ट तो करना ही है, ठीक है। तो सेलेक्ट किया तो ये स्टार हट गया। उसके बाद में हम है तो सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। तो सबमिट पे हमने जैसे क्लिक किया तो आ गया bill registered detail added successfully. तो ये बिल है वो सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। अब अब अगर हम चाहें कि हमने जो बिल बनाया है उसमें थोड़ी गलती रह गई, उसके नाम में उसकी डेट में गलती रह गई, तो हम जाएंगे बिल मॉडिफिकेशन पे। बिल मॉडिफिकेशन पे जैसे जाते हैं तो उसके बाद में ये बिल हमें दिखाई देता है वेंडर पेमेंट का। तो यहाँ पे आप एडिट भी कर सकते हैं, ठीक है, और इसके साथ साथ इसको डिलीट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डिलीट पे क्लिक किया तो यहाँ पे इसको हम डिलीट हो गया, तो बिल is successfully deleted. अगर एडिट करना चाह रहे थे तो भी इसको आप एडिट कर सकते थे, हमने इसको डिलीट कर दिया क्योंकि ये बिल हमें बनाना नहीं था। तो इस प्रकार से आप बिल एलोकेशन कर सकते हैं। बिल एलोकेशन करते समय इस बात का विशेष ध्यान रखें कि डेट को एक बार सेलेक्ट अवश्य कर लें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।